हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पढ़ाई विद पीके पर। तो दोस्तों, आज हम ज्ञानसेतु सुबोध के अंग्रेजी पाठ्यक्रम पर चर्चा करेंगे और इनमें दो जो प्रश्न दिए गए हैं उन प्रश्नों को हल करने की कोशिश करेंगे और उन्हें हल भी करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल पढ़ाई विद पीके को अभी वीडियो के नीचे लाल रंग से लिखा हुआ सब्सक्राइब दबाकर सब्सक्राइब करें और उसके बगल में जो घंटी दिख रही है उससे भी ज़रूर दबाएं। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो आप लाइक बटन को दबाकर वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप सभी को याद होगा कि हम पिछले वीडियो में आप लोगों को बोले थे कि आप लोग घर से जो आपको यहाँ पे स्टोरी लिख दिया है लिखने के लिए वो आप लिखेंगे, उन्हें कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, या फिर अगर नहीं लिख पाते हैं तो आप लोग भी वो भी कमेंट करेंगे। लेकिन देखें कोई स्टूडेंट ऐसा नहीं किया है, तो मुझे लगता है कोई स्टूडेंट इसे नहीं लिख पाए होंगे। तो मैं यहाँ पे आपको पूरी कहानी बताता हूँ। देखिए, यहाँ पे आपको देख रहे होंगे कि एक शेर है, वो जंग वो एक जाल में फंसा हुआ है और आपको ये कहानी कुछ शब्द का प्रयोग करके लिखना था, जैसे कि jumping, catch, sorry, help, laughing, cut, साफ, thank you. आपको इन सभी शब्दों का प्रयोग करके आपको कहानी लिखनी थी। तो इस पर कहानी हम कैसे लिख सकते हैं? तो कहानी की शुरुआत यहाँ पे कुछ लाइन से की गई है। पहला दिया है कि एक बार शेर एक पेड़ के नीचे सो रहा था, एक चूहा उसके ऊपर कूदना प्रारंभ करता है। तो उसके बाद हम क्या कर सकते हैं? तो उसके बाद कह सकते हैं कि जो शेर होता है वह अपनी नींद से जाग जाता है, वह बहुत गुस्से में होता है, वह चूहे को मारना चाहता है, वह चूहे को क्या करता है, पकड़ लेता है, जिससे चूहा क्या हो जाएगा, चूहा घबरा जाएगा। तो जिससे चूहा घबरा जाता है और वह शेर से विनती करने लगता है कि मुझे छोड़ दें, अब मैं ऐसा नहीं करूँगा। तो शेर को दया आ जाती है, शेर उस चूहे को छोड़ देता है और वह चूहा सॉरी बोल के वहाँ से चला जाता है। उसके बाद एक बार ऐसा होता है कि एक शिकारी आता है और शेर शिकारी के जाल में फंस जाता है, तो वह मदद के लिए बुलाता है सभी को। तो जब चूहा यह सुनता है और यह देखता है तो बहुत ज़्यादा हंसता है, क्योंकि शेर एक जंग एक जाल में फंसा हुआ होता है। उसके बाद चूहा, चूँकि शेर ने उसे एक बार पहले छोड़ दिया था, तो चूहा जाल को काट देता है अपने जो उसके तीखे दांत होते हैं उनसे, जैसे कि शेर आज़ाद हो जाता है और फिर वह चूहे को thank you बोलता है। तो इसी तरह यहाँ पे लिखने हैं। तो यहाँ पे चूँकि मैं अगर इतना लिखता तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता, इसलिए मैंने यहाँ पे आप लोगों की हेल्प के लिए इसे कॉपी में लिख के आप लोगों को प्रोवाइड कर रहा हूँ। आप इन्हें अच्छे से अपनी स्टोरी में लिखिएगा। तो आपको इन्हें अच्छे से यहाँ पे जो आपको जगह दिए गए हैं, आपको इन्हें अपने यहाँ पे जगह दिए गए हैं उनमें लिखने हैं अच्छे हैंडराइटिंग के साथ। तो देखिए मैंने लिखा हुआ है, आपको भी ये यहीं पे लिखने हैं अच्छे हैंडराइटिंग किसके साथ आपको इन्हें यहाँ पे लिखना है। तो मुझे लगता है कि आप स्टोरी को अच्छे से पढ़ के यहाँ पे अच्छे से लिख सकते हैं। जैसे कि मैंने लिखा है, once a lion was sleeping, जब एक शेर सो रहा था एक पेड़ के नीचे। A mouse started jumping on it, एक चूहा इसके ऊपर कूदना शुरू करता है। After some time the lion woke up with angry, तो कुछ समय के बाद जो लायन होता है वह बहुत गुस्से के साथ उठता है। वहाँ पे मेरे कुछ मिस्टेक्स हो गए हैं, लेकिन आप इन्हें अच्छे से लिखिएगा। मिस्टेक्स कोशिश कीजिएगा कि लिखने में नहीं हो। तो चलिए मैं आपको इस पेज को धीरे धीरे से दिखाता हूँ ताकि आप इन्हें लिख सकें। तो मैं आपको इतना पेज दिखा रहा हूँ, आप इन्हें अच्छे से स्क्रीन को रोक के लिख लीजिएगा। उसके बाद दो पार्ट में मैंने आपको इसका आंसर दिखा दिया है। तो चलिए अब हम आगे चलते हैं हम अपने आज के चैप्टर्स में। तो आज का हमारा पी डब्ल्यू चार है ये, और हम पढ़ रहे हैं टाइप्स ऑफ सेंटेंस, वाक्यों के प्रकार। मैंने पिछले वीडियो में आपको वाक्य के प्रकार बताए थे कि वाक्य के तीन प्रकार होते हैं, पॉजिटिव वाक्य, पॉजिटिव सेंटेंस, नेगेटिव सेंटेंस और इंट्रोगेटिव सेंटेंस। अगर आप इन सभी को जानना चाहते हैं तो मेरे पिछले वीडियो को एक बार फिर से अच्छे से देखें। तो आज हमको जो दिया गया बोला है read the story and answer the questions. देखिए यहाँ पे आपको स्टोरी दिख रहे हैं, ये आपको एक स्टोरी दिए गए हैं, आपको इन्हें पढ़ना है और नीचे जो क्वेश्चंस हैं आपको उनके जवाब देने हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं इनके जवाब हम कैसे दे सकते हैं। तो स्टोरी है वंस अपॉन अ टाइम, एक बार, hundreds of mice lived happily in a colony in the forest. कि जो सैकड़े जो चूहियाँ थी वह जंगल में एक समूह में रहती थी और वहाँ पे एक बड़ा तालाब भी था। There was a big lake located near this colony. उसके नज़दीक बहुत बड़ा तालाब था। वंस एक बार a herd of elephant visited the lake for drinking water. Herd मतलब होता है झुंड। तो एक बार हाथियों का एक झुंड पानी पीने के लिए उस तालाब में पानी पीने के लिए उधर से गुजरा। On their way to the lake, तो उनके तालाब के रास्ते में the elephants trampled many small mice under the their heavy feet. तो रास्ते में जो हाथी थे उन्होंने बहुत से छोटे चूहियों को अपने पैर के नीचे कुचल दिया, ट्रैम्पल कर दिया। तो the king of mice requested the chief of the elephants to take an alternative route to the lake. तो उन मिस के जो राजा थे उन्होंने हाथियों के राज के प्रमुख से विनती की और उनको एक दूसरा रास्ता ले लेने को कहा। तो they agreed and used another path. तो वे लोग मान गए और दूसरा रास्ते से जाने लगे। The mice also later helped the elephant. तो चूहों ने बाद में हाथी की भी हेल्प मदद की, कैसे? टू सेव their lives, उनकी जान बचाकर। When they were caught in a net, जब वह एक जाल में फंस गए थे। तो चलिए हमें यहाँ पे जो सवाल दिए गए हैं वो इस प्रकार हैं कि read the following sentence, write T for correct. Correct मतलब सही, अगर सही है तो टी लिखना है और एफ फॉर इनकरेक्ट, और अगर गलत है इनकरेक्ट है तो आपको एफ लिखना है। तो चलिए देखते हैं कि इनमें से कौन से सही होंगे कौन से गलत होंगे। फिर बोला correct the wrong sentence and rewrite them in the given space. तो इनमें जो सेंटेंस गलत दिए गए हैं उनको आपको फिर से इस यहाँ पे लिखने हैं। तो पहला दिया गया the chief of elephant was not kind, कि जो हाथियों का जो प्रमुख था वह दयालु नहीं था। क्या आप ऐसा कह सकते हैं? बोलेगा नहीं सर, ऐसा हम नहीं कह सकते, क्योंकि जब चूहों ने उनसे मदद की तो उन्होंने रास्ता अपना बदल लिया, मतलब कि वो दयालु थे। तो यहाँ पे जो लिखा गया वह क्या है? गलत। और गलत के लिए हम यहाँ पे क्या लिखेंगे? एफ। और the chief of elephant was not kind, आप देख सकते हैं कि सेंटेंस पूरा है, इसलिए आप यहाँ पे जैसे लिखा गया आप उसी तरह से यहाँ पे लिख दीजिएगा। दूसरा दिया the herd of elephants killed many mice. तो जो हाथियों का झुंड था उन्होंने कई चूहों को मार दिया। तो बोलेगा जी सर बिल्कुल सही, जब वो जा रहे तो कई चूहे मारे गए, तो ये सही है, तो यहाँ पे लिखेंगे टी। और आपका सेंटेंस भी सही है तो ये भी आपका यहाँ पे सेम लिख दीजिएगा। फिर दिया है the mice did not help the elephant to save their lives, कि जो चूहा थे उन्होंने हाथियों की मदद उनके जान को बचाने में नहीं की। तो क्या सही है? बोलेगा नहीं सर ये सही नहीं है, क्योंकि जब हाथी जाल में फंस गए थे तो चूहों ने उनके जाल को काट कर उनको बचाया। तो अब इसका मतलब कि ये जो है आपका गलत, इसलिए क्या लिखेंगे यहाँ पे? तो लिखेंगे एफ। फिर जो लास्ट दिया है the elephants followed the same route to the lake, कि हाथियों ने वही रास्ता से गया जिससे वो जा रहे थे। तो क्या ऐसा हुआ? नहीं, उन्होंने रास्ते अपने चेंज कर दिए, अलग कर दिए, तो ये भी हो गया आपके गलत।
तो इनमें आपके एक सही है और तीन गलत हैं। तो आपको जो तीन गलत हैं उनको सही करके यहाँ पे लिखने के लिए बोला गया है। तो उन्हें सही करके कैसे लिखेंगे, चलिए देखते हैं। पहला दिया है the chief of the elephant was not kind, क्या सही है? नहीं, ये सही नहीं। तो क्या लिखेंगे? The chief of the elephant, the chief of the elephant was kind, कि जो हाथियों का जो राजा था वो क्या था? दयालु था। तो इस तरह से मेरे पहले वाक्य सही हो जाएंगे। फिर मेरा जो दूसरा दिया गया है the herd of elephant killed many mice, ये तो बिल्कुल सही है। तो तीसरा दिया है the mice did not help the elephant to save their lives, तो सही है क्या? नहीं, गलत। क्या होगा? The mice helped the elephant elephants to save their life. तो इस तरह से आपको लिखने हैं। तो मैंने यहाँ पे लिख लिया है, आपको अब इसी तरह से सेम लिखने हैं। चलिए तो फिर हम अपना अगला देखते हैं। दिया है the elephants followed the same route to the lake, कि हाथियों ने सेम रूट को फॉलो किया, क्या ऐसा हुआ था? तो बोलेगा नहीं सर, उन्होंने अपने रास्ते बदल दिए थे। तो ये आपके क्या थे? तो आपके गलत थे, ये आपके एफ थे, गलत थे, फॉल्स थे। तो इन्हें सही करना है तो क्या करेंगे? तो सही हो जाएगा the elephant did not follow the same route to the lake. The elephants did not, the elephant did not followed the same route to the lake.
Did not follow the same route to the lake. तो इस तरह से आपको आपके सभी सेंटेंस जो दिए गए हैं आपको उन सभी सेंटेंस को इस तरह से सही करके लिखने हैं। अगला दिया है why did the mice help the elephant, कि चूहों ने हाथी की मदद क्यों की? क्यों? क्योंकि हाथी ने अपने रास्ते को चेंज कर लिया था। तो इसका आंसर हो जाएगा because, क्योंकि। वाई का जवाब हम लोग because से देते हैं, B E C A U S E, because they changed their route. अगला डी है because they changed their route, क्योंकि उन लोगों ने अपना रास्ता बदल लिया था, because they change their route. अगला दिया गया did elephant change their route, क्या हाथियों ने अपने रास्ते को बदला? तो इसका जवाब क्या दिया, एस या फिर नो। बदला या नहीं? तो बोले हाँ सर बदला, तो क्या होगा एस। तो आपको यहाँ पे लिखना है एस। तो चलिए फिर अपने अगले सवाल को देखते हैं। दिया है find verbs from the given story. देखिए यहाँ पे एक वर्ड आया है verbs, V E R B, इसको बोलते हैं वर्ब। वर्ब उसको बोलते हैं जो कोई काम का होना या करना दर्शा, जैसे कि वर्क हो गया काम है, पढ़ना रीड काम है, लिखना राइट काम है, दौड़ना रन काम है, खेलना प्ले काम है। तो कोई भी चीज़ जो काम को दिखाए उसे हम लोग क्या कहते हैं, तो उसे हम लोग कहते हैं वर्ब। तो बोला कि आप वहाँ पे वर्ब छांट के आप लिखिए, तो आप उसमें वर्ब छांट के आप लिख लीजिएगा। चलिए अपने अगले पेज पे चलते हैं भैया। Let's revise what are adjectives. Adjectives क्या होते हैं? तो दिया adjectives are the words that describe any noun और प्रोनाउन। तो एडजेक्टिव्स वह शब्द होते हैं जो किसी नाउन या प्रोनाउन के गुणों को बताता है। Those words tell about how someone look like, taste like, feels like and sounds like. ये शब्द बताते हैं कि कोई चीज़ कैसा दिखता है, कैसा स्वाद है, कैसा महसूस करता है या कैसे उसकी आवाज़ है। जैसे दिया है ए क्यूट कैट, एक प्यारी बिल्ली, ब्लू स्काई नीला आकाश, टॉफ़ी स्वीट, टॉफ़ी मीठा है, ब्रेव सोल्जर्स बहादुर सैनिक। तो यहाँ पे आपको ये दिए गए हैं। फिर अगला दिया है do you know what adjectives are, try to find some adjectives from the given story. यहाँ पे आपको जो स्टोरी दिए गए हैं उनसे आपको कुछ एडजेक्टिव्स लिखने हैं। तो देखिए वह स्टोरी को हम लोग देखते हैं, स्टोरी में क्या एडजेक्टिव्स आपको मिलेंगे।
तो देखिए आपको यहाँ पे सब मिलेंगे, वह है, देखिए तालाब की विशेषता बता रहा है बिग। देखिए चूहों की विशेषता बता रहा है छोटे हैं तो स्मॉल। पेड़ की विशेषता बता रहे हैं भारी हैं। तो यहाँ पे आपको इतने एडजेक्टिव्स दिए गए, क्या है? बिग, हैवी, स्मॉल। तो आपको आपको क्या दिए गए? Big, heavy and small. तो चलिए पहले लिख लेते हैं। तो यहाँ पे जो हमें वह मिले थे वह क्या थे? तो वह जो थे वह थे मेरे बिग, स्मॉल और हैवी। आपको और भी इसमें एडजेक्टिव मिलेंगे, आप उन्हें अच्छे से पढ़ के देखिएगा। तो चलिए फिर अपने अगले देखते हैं। तो अगला मेरा दिया गया है वाटर वर्ब्स। वर्ब्स क्या है? जैसा कि आपको बताया कि वर्ब्स एक कोई भी काम को दर्शाने वाला शब्द है तथा वर्ब्स ये भी दिखाता है कि काम कब हुआ है। तो जैसे कि ही प्लेड फुटबॉल, तो प्लेड है तो भूतकाल में हुआ, पास्ट टेंस में हुआ है। ही प्लेज है तो प्रेजेंट टेंस वर्तमान काल में हुआ है। और यहाँ पे आपको विल दिख रहे होंगे तो विल और सेल जहाँ पे होते हैं वह फ्यूचर टेंस में होते हैं, भविष्य काल में होते हैं। तो इस तरह से मेरा पेज नंबर बारह समाप्त होता है। तो इसमें टेंस और वर्ब दो चीज़ प्रमुख हैं। यदि आप ये सब पहले से पढ़ चुके हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, और यदि वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। तो चलते हैं हम अपने अगले सवाल पे। तो हमारा जो अगला पेज दिया गया है वह पेज इस प्रकार से है। सवाल है कि change the sentence as per the instruction given in the brackets. देखिए ब्रैकेट में आपको कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, पास्ट टेंस में बदलना है, फ्यूचर में बदलना है, पास्ट टेंस में बदलना है। इसके अनुसार से ही आपको इस सेंटेंस को दोबारा लिखने पड़ेंगे। तो चलिए लिखते हैं। तो पहला दिया ही गोज टू पटना। आप देख सकते हैं कि यह किन में है, तो यह आपका है प्रेजेंट टेंस में, हमें इन्हें बदलने हैं पास्ट टेंस में। चलिए वो लिखते हैं। तो क्या हो जाएगा, हो जाएगा कि वह पटना गया, he went to Patna. इसका पास्ट टेंस हो जाएगा he went to Patna. यदि आपने टेंस पढ़ा होगा तो आप इसे समझ सकते हैं, यदि नहीं पढ़ा होगा तो आप इसे नहीं समझ पाएंगे। आप इनको इसी तरह से नोट कर लें। अगला है सीमा एट मैंगो, यह आपको दिए गए हैं पास्ट टेंस में, इन्हें हमें लिखना है फ्यूचर टेंस में। तो क्या लिखेंगे, Seema will eat mango, Seema will eat mango, यह आपके हो गए यहाँ पे। अगला दिया गया है I will read the story book at night. I ये आपका पास्ट टेंस में इसको बदलना है या आपको फ्यूचर में दिया है, क्या होगा? तो रीड का पास्ट रीड ही होता है, तो I read the story, I read the story book at night, book at night. आपको इस तरह से इन्हें अच्छे हैंड राइटिंग्स में लिखने हैं। अगला दिया गया है प्रेजेंट टेंस में हमें लिखने के लिए बोला गया, इसलिए मैं इसे मिटा देता हूँ। दिया है a truck driver drove fast, a truck driver drive drove fast. देखिए यहाँ पे दिए तो हैं, इसे पास्ट में हमें इन्हें लिखना है प्रेजेंट में। चलिए लिखते हैं, तो ये हो जाएगा ये ट्रक ड्राइवर या truck driver drives fast, drives fast. आप इन्हें भी इसी तरह से सेम इस अपने नोटबुक में लिखेंगे। अगला दिया है Geeta did not win the race. आपको इन्हें फ्यूचर में लिखना है, तो फ्यूचर में शैल या विल लगाएंगे, तो क्या हो जाएगा Geeta will not win the race, win the race. तो चलिए फिर देखते हैं अपना अगला सवाल। अगला दिया गया है I am tired, इसे हमें पास्ट टेंस में बनाना है, तो क्या होगा? I am tired का पास्ट टेंस, तो I am tired का पास्ट टेंस होगा I was, M का पास्ट वाज होता है, तो I was tired, मैं थक गया था, I was tired. तो चलिए इस तरह से मेरे पहले वाले प्रश्न कंप्लीट होते हैं। इसके बाद जो अगला मेरा प्रश्न दिया गया है वह आपकी स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा। दिया गया है think about the activities that you like do and activities you don't like doing, write them in the given below. बोला गया कि आप जो चीज़ें पसंद करते हैं करना और जो चीज़ें आप करना पसंद नहीं करते हैं उन्हें आपको यहाँ पे लिखने हैं। तो आप मुझे बताइएगा कि आप क्या पसंद करते हैं और क्या नहीं पसंद करते हैं और आप उन्हें कैसे लिखेंगे।
तो देखिए, जैसे कि अगर मैं बोलूँ कि मैं खेलना पसंद करता हूँ तो आपको लिखना है I like, I like, और आप जो पसंद करते हैं वो आपको लिखना है। जैसे मैंने लिखा I like to, आपको इतना लिखने के बाद जो पसंद करते हैं वो लिखना है, जैसे I like to play. आप खाना पसंद करते हैं तो क्या लिखेंगे? I like to eat. और क्या खाना पसंद करते हैं? आम। वाह, आम तो सब कोई ही पसंद करता है। क्या इनमें कोई है जो कि आम पसंद नहीं करते हैं? तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। जिस तरह से आपको और जो लिखना है, जैसे बहुत कोई गाना पसंद करता है तो क्या लिखेगा? I like to sing, मैं गाना पसंद करता हूँ, I like to sing. बहुत कोई नाचना पसंद करता है तो I like to dance और डांस, तो I like to dance. तो जो जो पसंद करते हैं वो आप यहाँ पे लिख दीजिए, और क्या पसंद नहीं करते हैं वहाँ पे लिखना है। तो बच्चे जो सबसे कम पसंद करते हैं वह होता है I like not to eat, I like not to eat. जैसे कि आप लोग क्या पसंद नहीं करते हैं, मान लीजिए आप रोटी पसंद नहीं करते हैं तो I don't like to eat roti. इसी तरह आप जो पसंद नहीं करते हैं वो आपको लिखना है I like not to, I like not to. तो आपको लिखने हैं I like not to. जैसे कि बहुत कोई होता है जो जिन्हें कि डांस करना पसंद नहीं है तो वो क्या लिखेगा? I like not to dance. बहुत कोई को गाना पसंद नहीं होता है, बहुत कोई स्कूल जाना पसंद नहीं करता है तो क्या लिखेंगे? I like not to go to, I like not to go to school, school, I like not to go to school. तो आप लोगों में भी बहुत कोई होगा स्कूल जाना पसंद नहीं करता है, घर में ही रहना और खेलना पसंद करता है। तो चलिए अगले सवाल को देखते हैं बिना समय बर्बाद किए। सवाल है nowadays people kill innocent animals and enjoy hunting, write some slogans to save animals. बोला गया कि आज कल लोग जानवरों को मारते हैं जो कि निर्दोष होते हैं, जिन्हें कोई दोष नहीं होता है, और इस तरह जानवरों को मारकर जो शिकार होता है उन्हें वो इंजॉय करते हैं, उनका वो आनंद लेते हैं। तो इस पर आपको कुछ स्लोगन लिखने हैं, कुछ नारे लिखने हैं। जैसे कि यहाँ पे आपको नारे दिए गए हैं, shoot us with camera not guns, कि जानवर बोलते हैं कि हमें शूट करो कैमरे से, कैमरे से हमारी फ़ोटो खींचो, हमें गन से शूट मत करो। तो आपको इसी तरह से और स्लोगन लिखने हैं। यदि आप अंग्रेजी में नहीं लिख सकते हैं तो हिंदी में लिख के कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, इसका जवाब मैं अगले वीडियो में आपको दूंगा। तो इस तरह से मेरा पेज नंबर तेरह होता है यहाँ समाप्त। और यदि आपको ये वीडियो लगे होंगे अच्छे लगे होंगे, आपको ये हेल्पफुल और मदद की होगी इसने यदि आपको अपने ज्ञान पुस्तक सुबोध अंग्रेजी को भरने की, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें अंगूठे का निशान दबाकर, और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों को शेयर करें। तो चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में पेज नंबर चौदह, पंद्रह, सोलह और आगे के पेज नंबर के साथ। लेकिन वीडियो समाप्त करने से पहले एक बात कि यदि अभी तक भी आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फिर से एक बार सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।